Chopra education and Chopra NEET PG information YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, जो कैंडिडेट अभी पीजी की Counselling के इंटरेस्टेड हैं, उनके लिए मैं इस वीडियो में एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ। यानी कि अभी NEET PG का एग्जाम हो चुका है और जिन कैंडिडेट्स के, जिन डॉक्टर्स के अच्छे Marks आ रहे हैं और वो इस साल पीजी में admission लेना चाहते हैं, चाहे वो किसी भी ब्रांच में लो, एमडी मेडिसिन में लो, सर्जरी में लें, पीडिया में लें, किसी भी ब्रांच में admission लें, तो उनके लिए मैंने यहाँ एक गाइडेंस तैयार की है। इस गाइडेंस बुक में सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है जो डॉक्टर्स जानना चाहते हैं admission के लिए। अभी पीजी admission के लिए कौन-कौन से कोर्सेज में, कौन-कौन से कॉलेज में किस कैटेगरी में कितनी Cutoff गई है, तो इसके लिए ऑल इंडिया के लिए मैंने ये बुक तैयार कर दी है। इससे पहले मैं यूजी की बुक से स्टूडेंट को प्रोवाइड करता था, लेकिन अभी पीजी के लिए भी इस साल से ये बुक अवेलेबल है। इस बुक में क्या-क्या फैसिलिटी है और कौन-कौन सी Counselling के लिए इसमें गाइडेंस है, वो मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ। ये बुक उन स्टूडेंट्स के लिए काफी इंफॉर्मेटिव है जो पीजी में admission लेना चाहते हैं, जिन्होंने NEET PG का एग्जाम दिया है या फिर प्लानिंग कर रहे हैं अगले साल NEET PG का एग्जाम देने की, और वो ये जानना चाहते हैं कि हमें कितना स्कोर चाहिए कि हमारा नेक्स्ट ईयर डिजायर्ड ब्रांच में admission हो जाए, कितनी रैंक चाहिए, कितने Marks चाहिए ताकि हमारा admission आसानी से पीजी course के लिए हो जाए। क्योंकि हम इस बात को जानते हैं कि mbbs ही काफी नहीं है, mbbs के बाद अभी आने वाले टाइम में अभी ऐसा समय आ चुका है कि स्टूडेंट को पीजी करना बहुत ही जरूरी है। पीजी करने के बाद ही उसकी लाइफ में बहुत कुछ सीखने को मिलता है। तो आइए मैं आपको बताता हूं इस बुक में आपको क्या हेल्प मिलेगी और इसमें क्या-क्या फैसिलिटी हमने दे रखी है इस बुक में। तो सबसे पहले ये all india quota की MCC बुक है। इसमें 15% जो all india quota होता है पीजी के लिए, उसके लिए सारी इंफॉर्मेशन है। इसमें स्टेट की इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है, इसमें सिर्फ ऑल इंडिया की जो MCC Counselling करवाता है उसकी ये सारी की सारी इसमें इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। इसमें all india quota, central university और डीएनबी कोटा, इन सब के लिए इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। मैं आपको पहले बता दूं, Deemed University की इसमें कोई इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है। इसमें all india quota 50% में आ, और इसमें सेंट्रल यूनिवर्सिटी की जो सेंट्रल दिल्ली यूनिवर्सिटी है, AMU है, BHU है, इसके बाद में जो सेंट्रल इंस्टीट्यूट रांची है, इसके बाद में तेजपुर का इंस्टीट्यूट है, और सेंट्रल इंस्टीट्यूट में जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंडर वीएमएमसी, आरएमएल आते हैं, तो इनके बारे में ESIC, इनके बारे में सारी इंफॉर्मेशन है। और डीएनबी जो कोटा होता है उसके बारे में भी इसमें इंफॉर्मेशन है, ताकि अगर किसी कैंडिडेट को all india quota से ये अपना एमडी और एमएस course नहीं मिल पाए तो डीएनबी कर सकता है वो एमडी और एमएस में, और और बहुत ब्रांचें हैं जिसमें वो course कर सकता है अपना। तो इसमें सबसे पहले इनके लिए क्या-क्या फैसिलिटी है वो मैं आपको अभी बता देता हूं। तो इनमें ज्यादातर स्टूडेंट 50% में ही admission लेते हैं, क्योंकि mbbs में अदर स्टेट से जो कैंडिडेट्स mbbs करते हैं उनकी Cutoff ज्यादा जाती है काफी स्टेट्स की, इसलिए उनको इजीली admission मिल जाता है all india quota में, क्योंकि स्टेट की Cutoff काफी ज्यादा जाती है, इसलिए all india quota में उनको admission मिल जाता है। अब मैं आपको बताऊं कि इस बुक में क्या-क्या अवेलेबल है। तो ये हमने शुरू में ही इंडेक्स दे रखी है, इसमें Counselling के बारे में समझा रखा है, मार्क्स वर्सेस रैंक के बारे में समझा रखा है, एमडी एमएस डिप्लोमा course के कौन-कौन से course हैं उनकी लिस्ट दे रखी है, डीएनबी course की लिस्ट दे रखी है, all india quota के लिए Seat Matrix जिसमें एमडी एमएस डिप्लोमा कोर्सेज आते हैं, डीएनबी की Seat Matrix दे रखी है। इसके बाद स्टेट वाइज बॉन्ड डिटेल दे रखी है, Stipend कौन से स्टेट में कितना मिलेगा इसमें कॉलेज वाइज वो भी डिटेल दे रखी है, category wise course wise cut off दे रखी है, इसमें कॉलेज वाइज Cutoff भी है और आगे इसमें ब्रांच वाइज Cutoff है। सबसे मेन बात यह है कि इसमें ब्रांच वाइज हर एक ब्रांच की Cutoff दे रखी है, चाहे वो मेडिसिन हो, चाहे सर्जरी हो, चाहे पीडिया हो, ओबीजी हो, फोरेंसिक मेडिसिन हो, किसी भी ब्रांच, कोई भी ब्रांच हो, सबकी इसमें Cutoff दे रखी है, कैटेगरी वाइज, कॉलेज वाइज और राउंड वाइज। जैसा कि आपको पता है MCC के चार राउंड होते हैं, first round, second round, third round और स्टे राउंड। तो सभी की यहाँ पर मैंने Cutoff दे रखी है, जिससे आप एक Idea लगा सकते हैं कि आपको कितने मार्क्स पर, इसमें मार्क्स भी दे रखा है, रैंक भी दे रखा है। तो जब तक आपका रैंक नहीं आता है तब तक आप मार्क्स के अकॉर्डिंग देख सकते हैं कि आपको कौन सी कॉलेज मिल सकती है, क्योंकि आपने अभी तक मार्क्स कैलकुलेट कर ही लिए होंगे। अब इसमें जो ऑल इंडिया के लिए एक Cutoff दे, Seat Matrix दे रखी है, ये प्रीवियस ईयर की Seat Matrix है 23 की, जो कॉलेज इस साल ऐड होंगी वो इसमें ऐड हो जाएंगी। तो इसमें प्रोग्राम वाइज Seat Matrix है, स्टेट वाइज बॉन्ड डिटेल है, इसमें Stipend और एनुअल fees कॉलेज वाइज है, इसमें ऑल इंडिया के लिए है और यहाँ सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लिए भी है इसमें डिटेल, और इसमें डीएनबी कोटा के लिए भी Stipend, एनुअल fees, ये सब इस बुक में दे रखा है हमने। ये 511 पेज की बुक है। इन 511 पेजेस में मैंने बहुत कुछ इंफॉर्मेशन दी है। अब आगे देखते हैं कि जो all india quota, जैसे कि मैं एग्जांपल बता देता हूं Cutoff किस प्रकार से दी गई है। all india quota में एमडी course है, इस एमडी course में रेडियो डायग्नोसिस ब्रांच है, इसकी ओपन कैटेगरी की Cutoff क्या है, ओबीसी कैटेगरी की Cutoff क्या है, ये राउंड वाइज Cutoff दे रखी है। इसके साथ साथ ही कॉलेज वाइज Cutoff भी यहां दे रखी है।
एक मैंने इसमें लास्ट Cutoff भी दिया है, जिससे आप ये देख सकते हैं कि कौन सी ब्रांच में लास्ट Cutoff कौन से कॉलेज में कौन से राउंड में कितनी रैंक पे कितनी मार्क्स पर गई थी, उससे आप पूरे ऑल इंडिया का एक बार Idea लगा सकते हैं कि आपको कहां पर कॉलेज मिल सकती है। उसके बाद में पूरे कॉलेज वाइज Cutoff भी यहाँ पर दे रखी है मैंने। इसके बाद में डीएनबी कोटा की Cutoff, जिसमें डिप्लोमा कोर्सेज होते हैं, एनबीएमएस डिप्लोमा होते हैं, उनकी branch wise, category wise, college wise cut off दे रखी है। तो ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बुक हो सकती है। ये डीएनबी के लिए, इसमें पीडिया के लिए, ओबीसी कैटेगरी में, एम, एमडी course के लिए, ऑर्थो में, ओपन कैटेगरी के लिए, डीएनबी कोटा के लिए कॉलेज वाइज Cutoff दे रखी है। इसके बाद में ऑल इंडिया में डिप्लोमा course भी होते हैं, तो डिप्लोमा के लिए भी यहाँ पर Cutoff दे रखी है मैंने, कॉलेज वाइज Cutoff दे रखी है। जैसा कि डीएनबी में फैमिली मेडिसिन के लिए डिप्लोमा में क्या Cutoff जा सकती है, क्योंकि अगर किसी को डिग्री course नहीं मिल सक मिले तो वो डिप्लोमा course कर सकते हैं। डिग्री course तीन साल का होता है जिसमें डीएनबी भी शामिल है, और डिप्लोमा course दो साल का होता है। और कुछ एक स्ट्रीम में, कुछ एक कोर्सेज में, कुछ एक ब्रांच में ये डिप्लोमा अवेलेबल है। वो मैंने भी बताया है कि कौन-कौन से उसमें डिप्लोमा मिल सकता है। अगर किसी को डिग्री नहीं मिल रहा है, डिग्री course में उसका अलॉटमेंट नहीं हो रहा है, काफी टाइम हो रहा है, इसमें वो पीजी course करना ही चाहते हैं, तो फिर उसके लिए आप यहाँ देख सकते हैं इसमें। अब इसमें मैंने न्यूरो सर्जरी के बारे में भी ये दे रखा है, क्योंकि इसमें कुछ सिक्स ईयर course भी होते हैं, जैसे एमसीएच न्यूरो सर्जरी course है, इसमें इसमें डायरेक्ट सिक्स ईयर के course भी हैं, तो वो course भी यहाँ दे रखे हैं मैंने। इसके बाद में Counselling प्रोसेस को समझा रखा है कि ये किस प्रकार से हम Counselling करवा सकते हैं, यहाँ पर कितनी fees है और कैसे कैसे आपको Counselling करवानी है, राउंड वाइज फ्लो चार्ट से इसमें समझा रखा है कि किस प्रकार से हम Counselling करवा सकते हैं। first round का प्रोसीजर क्या है, इसको एक सिंगल लैंग्वेज में, सिंपल लैंग्वेज में मैंने यहाँ समझा रखा है कैसे कैसे कैंडिडेट को admission लेना है। तो इस बुक को आप डाउनलोड कर सकते हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से। जैसे ही आप मोर पर क्लिक करेंगे आपको इस प्रकार से इस बुक का लिंक दिखाई देगा, NEET PG counselling e book 24 लिंक पर। इस ब्लू लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो आप ये डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ यूजी की बुक्स का भी लिंक है जो mbbs के लिए Counselling के लिए इंफॉर्मेशन चाहते हैं, और यहाँ पर पीजी के लिए भी ये लिंक दिया गया है, तो यहाँ पीजी की आप ये बुक डाउनलोड कर सकते हैं। इसको आप हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप ये सर्च करेंगे तो यहाँ पर इस लिंक पर क्लिक करके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी बुक्स के बारे में, जो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। इसमें मैंने बहुत कुछ इंफॉर्मेशन दी, दे दी है। अभी NEET PG के रिलेटेड, Counseling के रिलेटेड और भी कोई अपडेट होगी तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। NEET UG के रिलेटेड तो इस चैनल पर हमारी इंफॉर्मेशन मिलती ही रहती है। NEET PG के related NEET PG Chopra education जो चैनल है उस पर आप देख सकते हैं, उस पर सारी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी NEET PG के रिलेटेड। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।